नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं live cities. अभी अभी राजधानी पटना से एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। जी हां, राजधानी पटना में 45 लाख रुपए की लूट हुई है। जी हां, अभी तक जो खबर सामने निकलकर आ रही है वो बताया जा रहा है कि अटल पथ पर एक एजेंसी कर्मी से कुछ अपराधियों ने 45 लाख की लूट की है। अभी तक जो खबर आई है उसके मुताबिक वहां कई थानों की पुलिस मौजूद है, वहां पे जांच चल रही है और जो लूट की जो खबर है वो 45 लाख रुपए की है। आपको बता दें कि बिहार से इन दिनों जिस तरीके से ये वारदात की घटना सामने आ रही है, चाहे वो चोरी हो चाहे खून खराबे की घटना हो, एक पर एक लगातार आ रही है। इससे लगातार ये साबित हो रहा है कि कहीं ना कहीं बिहार में जो अपराध और अपराधियों का बोलबाला है दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, हालांकि अभी तक वो पूरी खबर सामने नहीं आई है कि वो एजेंसी कर्मी कौन है और पुलिस आगे की जांच में आगे क्या हो रही है, लेकिन अभी तक जो सामने बात निकल कर आई है वो ये है कि एजेंसी कर्मी से 45 लाख रुपए लूट लिए गए हैं। कुछ अपराधियों ने मिलकर इस घटना को अंजाम दिया है और ये जो लूट की वारदात हुई है अभी की है और अभी अटल पथ पर, जी हाँ, वो अटल पथ जो कुछ दिनों पहले काफी चर्चा में था, काफी सुर्खियों में बना था, उसी अटल पथ पर आज इस घटना को अंजाम दिया गया है। कुछ अपराधियों ने मिलकर एक एजेंसी कर्मी से 45 लाख की लूट की है। जी हाँ, ये रकम कोई छोटी रकम नहीं है, ये बहुत बड़ी रकम है। और सबसे महत्वपूर्ण कि ये जो घटना को अंजाम दिया गया है वो अटल पथ पर दिया गया है, वो भी राजधानी पटना की ये खबर है। वो राजधानी पटना जहां की पटना पुलिस 24 घंटे एक्टिव रहती है, क्योंकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हो या पटना के कई अधिकारी लगातार ये दावा करते हैं कि अगर आप रात के 12 बजे भी पटना के सड़कों पर निकलते हैं तो आप अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। लेकिन जब बिहार से ऐसी घटनाएं सामने निकल कर आती है तो रात के 12 बजे क्या, अगर शाम के 3 बजे भी आप सड़क पर निकलते हैं तो आप सुरक्षित नहीं है, क्योंकि अभी जो घटना सामने निकल कर आई है वो ये है कि एक एजेंसी कर्मी से दिन दहाड़े 45 लाख रुपए की लूट की गई है। बिहार से लगातार ऐसी खबरें आ रही है और खासकर अगर बात बिहार के कई जिलों की करें, चाहे वो मुजफ्फरपुर हो या सीतामढ़ी हो, इन जगहों से भी इस तरीके की घटना सामने निकल कर आती है। पिछले दिनों ही आपने सुना था कि किस तरीके से कई बैंकों में लूट हुई, कहीं अपराधियों ने मिलकर किसी को गोली मार दिया तो कहीं अपराधियों ने मिलकर किसी का चैन स्नैचिंग की घटना हो, चाहे मोबाइल स्नैचिंग की घटना हो, लगातार पटना से या फिर बिहार के कई अन्य जिले से भी ऐसी घटनाएं सामने आती रहती है, लेकिन अभी जो खबर निकल कर आ रही है वो ये कि 45 लाख रुपए, जी हां 45 लाख रुपए एक एजेंसी कर्मी से लूट लिया गया है। कुछ अपराधियों ने मिलकर इस घटना को अंजाम दिया है और यह घटना राजधानी पटना के अटल पथ का है और अभी तक वहां कई थानों की पुलिस पहुंच गई है, लेकिन आगे इस घटना से जुड़ी जो भी खबरें आएंगी, जांच में क्या कुछ निकल कर आता है, क्या वो अपराधी पकड़ा जाता है। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि अपराधी पकड़ा जाना अलग बात है, लेकिन यह घटना हुई क्यों? दिन दहाड़े अटल पथ पर किसी व्यक्ति से 45 लाख रुपए लूट लेना कोई आम बात नहीं है। लेकिन देखना यह है कि पुलिस इस पर क्या कुछ सफाई देती है और क्या अपराधी को पकड़ पाती है। और आगे इस घटना से जुड़ी जो भी खबरें आएंगी, live cities आपको तमाम जानकारियां शेयर करते रहेगा। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।